हाय, आज हम बनाने जा रहे हैं आलू की टिक्की। तो आलू की टिक्की बनाने के लिए मैंने चार उबले हुए आलू लिए हैं, जिन्हें मैंने इन्हें उबाल के ठंडा कर दिया था, फिर इनका छिलका निकाल दिया और अब मैं इन्हें कद्दूकस कर रही हूँ। तो मैं इसी तरह से अपने सभी आलूओं को कद्दूकस कर लूँगी। तो मैंने अपने सभी आलू कद्दूकस कर लिए हैं। अब मैं इसमें एक कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल दूँगी। आप आप हरी मिर्च अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, चटपटा खाते हैं तो और एक हरी मिर्च डाल सकते हैं। अब मैंने इसमें एक चम्मच चाट मसाला डाल दिया, एक चौथाई चम्मच लाल कुटी हुई मिर्च और स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। अब मैं इसमें चार चम्मच चावल का आटा डालूँगी। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप थोड़े से चावल मिक्सी में पीस लीजिए तो चावल का आटा तैयार हो जाएगा। अब मैं इसमें एक चम्मच बेसन डालूँगी। अब मैं इन सबको मिक्स कर दूँगी। आप चाहें तो अपने हाथ से भी मिक्स कर सकते हैं। तो ये मेरा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मैं इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख दूँगी। तो अब हमें 10 मिनट हो गए हैं। अब मैं इसका ढक्कन हटा देती हूँ। अब मैं अपने एक हाथ को, एक हाथ पे एक चम्मच तेल रख के दोनों हाथों पे अच्छे से लगा लूँगी और इस तरह से इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर दूँगी। जितने भी मेरी टिक्की बनानी है मुझे उसी हिसाब से अलग कर दूँगी। इसमें से उतने ही बड़े टुकड़े तोड़ूँगी जितनी बड़ी मुझे टिक्की बनानी है। तो ये मैंने एक हिस्सा ले लिया है। अब अपने दोनों हाथों की हथेलियों पे रखूँगी, इस तरह से गोल करूँगी और थोड़ा सा अपने हाथों से इस तरह से दबाव दे के टिक्की बना लूँगी। अब इसके किनारे भी ठीक कर दूँगी इस तरह से। ये मेरी टिक्की बनके तैयार होगी है। बहुत आसानी से बन जाती हैं। अब हम सभी आलूओं की टिक्की बना के रख लेंगे। ये देखिए मैंने बिल्कुल आसानी से बन जाती है, कोई मुश्किल नहीं। तो मैंने ये सभी टिक्कियाँ बना लूँगी इसी तरह से मैं अपनी। तो ये मैंने सभी टिक्कियाँ बना ली हैं। उधर चलते हैं अब इनको एक फ्राई पैन लेंगे। अब हम अपनी गैस पे उसमें एक कप हमने तेल डाल दिया है। अब हम तेल को गरम करेंगे। हम तेल को चेक करेंगे कि कितना गर्म हुआ कि नहीं। तो हमने एक आलू की टिक्की बनाई थी, वही आलू का एक टुकड़ा डाल के देखा है। तो अगर ये हमारा इस तरह से एकदम से ऊपर आ जाए तो हमारा तैयार होता है तेल। अब मैं इसमें अपनी एक एक करके सभी टिक्कियों को रख दूंगी। हमें इन्हें डीप फ्राई नहीं करना, शैलो फ्राई करेंगे, तो इसलिए मैंने सारी रख दी है आराम से।
अब हम गैस का फ्लेम मीडियम पर रखेंगे, बहुत हाई नहीं करेंगे, नहीं तो हमारी अंदर से अच्छे से नहीं पकेंगी। ये देखिए अच्छे से पक गई है, अब इन्हें मैं इन्हें पलट दूँगी। आप इन्हें आराम से पलट सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती, ना ही चिपकती भी नहीं है। तो ये हमने आराम से सभी को पलट देंगे एक एक करके, सावधानी रखना। तो मैंने ये इसी तरह से हम दोनों तरफ पलटते रहेंगे थोड़ा थोड़ी देर बाद, लेकिन गैस का फ्लेम हम बिल्कुल मीडियम या स्लो ही रखेंगे, गैस हाई फ्लेम पर नहीं करेंगे। इस तरह से मैं दोबारा पलट दूंगी। इनका कलर देखिए कितना अच्छा आ रहा है। जब तक हमें जो कलर चाहिए उतना अच्छा ना आए तब तक हम इसी तरह से पलट के एक दूसरी तरफ इन्हें पकाएंगे। इन्हें पकने में थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन जितनी अच्छे से पकेंगी उतनी टेस्टी लगेंगी। ये हमारे अच्छे से पक गए, अब निकाल लेंगे बाहर। तो हम इस तरह से एक प्लेट में निकाल लेते हैं। हमने ये सभी प्लेट में निकाल ली हैं। अब चलते हैं हम इसकी दही बनाने की ओर। तो हम एक बाउल में दही लेंगे। दही आपको जितनी बनानी है आप उतनी ले सकते हैं। मैंने चार चम्मच दही ली है और मैं इसमें दो चम्मच चीनी डाल दूंगी। चीनी भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और आधा चम्मच काला नमक डालूंगी। काले नमक नमक से इस दही का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। सादा नमक की बजाय आप काला नमक ही डालिए। अब ये देखिए मैंने मिक्स कर लिया है और चीनी को भी इसमें अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसे मैं साइड में रख दूंगी। अब ये मैंने इमली की चटनी बनाई थी तो उसको ही ले लेंगे। इमली की चटनी आप फ्रिज में पहले से बना के रख सकते हैं। अगर ये गाढ़ी है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी मिक्स करिए और वैसी ही बना लीजिए जैसी कि हमें टिक्की के लिए चाहिए। ये मेरी हरी चटनी है जो मैंने अभी बनाई है, इन्हें भी रख देते हैं। अब हम अपनी दो टिक्की रखेंगे एक प्लेट में। अब इसके ऊपर जो हमने दही बनाई थी वो दही डाल देंगे। खूब अच्छे से डालेंगे दही। दही जितनी अच्छे से डालोगे टिक्की में खाने में उतना ही मज़ा आएगा। तो ये हमने अच्छे से डाल दिया है इसमें दही खूब सारी। अब इसके ऊपर मैं थोड़ी सी इमली की चटनी डाल दूँगी। फिर इसके ऊपर मैं अपनी हरी चटनी डाल दूँगी। ये मैंने हरी चटनी भी डाल दी। अब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा भुना हुआ जीरा जो अपने हाथों से थोड़ा क्रश करके डाल दूँगी। अब इसमें मैं थोड़ा सा चाट मसाला डाल दूँगी। ऊपर से थोड़ी सी लाल मिर्च डाल दूँगी। आप कुछ और भी गार्निश करना चाहें, अनार या फिर सेब भी डाल सकते हैं इसके ऊपर, लेकिन मैं इसके ऊपर दही डाल के गार्निश कर रही हूँ। आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी टिक्की की आप हमें ज़रूर बताएं, शेयर करें, लाइक करें। धन्यवाद।